Hello friends, welcome to my YouTube channel. Guys, कल मैंने मॉर्निंग में एक पीटीटी का वीडियो अपलोड किया था, तो उस वीडियो में जो भी कमेंट्स आए थे बच्चों के, तो उन सभी कमेंट्स का रिप्लाई मैं इस वीडियो में देने वाला हूं। तो इस वाले वीडियो में बात करेंगे, फ़ीस जमा करने के बाद बैंक से वेरीफाई नहीं हुआ है, आगे क्या करना है। पाँच हज़ार रुपये का चालान जमा होने के बाद कॉलेज चॉइस भरते समय पासवर्ड इनकरेक्ट क्यों बता रहा है, इस पर भी बात करेंगे। डेली मैं आप लोगों से ऑनलाइन के माध्यम से बातचीत डेली मैं कर रहा हूं, तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए, तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए। अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सभी बच्चे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिए। जब आप नोटिफिकेशन बेल को ऑन करेंगे तभी मेरे नए वीडियो नोटिफिकेशन आप सभी लोगों तक आसानी से पहुँच जाएगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो पहला कमेंट्स देख लेते हैं क्या आया था। पहला कमेंट्स आया था दीपक जी का। दीपक जी पूछ रहे हैं, सर जी मैंने, मेरे दो सौ तिरानवे नंबर हैं, कैटेगरी हमारी एससी है, मैंने कॉलेज भर दिया है, ऑल राजस्थान नहीं करा है, क्या हमको कॉलेज मिल सकता है? आपने अपना सब्जेक्ट तो बताया नहीं कि आपका सब्जेक्ट क्या है। बिना सब्जेक्ट के मैं आपको नहीं बता सकता हूं कि आपको कॉलेज मिल सकता है या नहीं मिल सकता है। अगला कमेंट्स देख लेते हैं क्या आया था। हेमंत जी कमेंट्स कर रहे हैं। हेमंत हेमंत जी का कमेंट्स ये है कि सर मेरे 324 नंबर हैं, सब्जेक्ट हमारा साइंस है, इनके 324 नंबर हैं और इनका जो सब्जेक्ट है वो है साइंस। दो वर्षीय एससी कैटेगरी है और ऑल राजस्थान मैं कॉलेज में कर दिया हूँ, तो क्या आपको कॉलेज मिलेगा या नहीं मिलेगा? जी हाँ, आपको कॉलेज मिल जाएगा। 324 नंबर हैं आपके, आपको कॉलेज मिल जाएगा और कैटेगरी आपकी एससी भी है। तो ये मान के चलिए कि फर्स्ट लिस्ट में चांस है कि, ये मान के चलिए 75% चांस है कि आपका नाम फर्स्ट लिस्ट में हो सकता है। ओके हेमंत जी, आपने कहा था कि सर प्लीज़ रिप्लाई कीजिएगा, मैंने आपका, आपके कमेंट्स का रिप्लाई कर दिया है। हाँ, लक्ष्मी जी का कमेंट्स आया कि सर मैंने फ़ीस भर दी है बट बैंक से वेरीफाई नहीं हुआ है, तो मैं कॉलेज कैसे भरूं? तो लक्ष्मी देखिए, थोड़ी सी टेक्निकल प्रॉब्लम हो सकती है, आप एक बार और ट्राई कर लीजिएगा। जो आप बता रहे हैं कि बैंक से वेरीफाई नहीं हुआ है, तो आप बैंक जाके कांटेक्ट कीजिएगा कि बैंक से वेरीफाई क्यों नहीं हुआ है, क्या रीज़न है। हो सकता है कि कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम हो, टेक्निकल प्रॉब्लम होने की वजह से ऐसी प्रॉब्लम अक्सर आ जाती हैं। आपकी, आपने फ़ीस सबमिट कर दी है, ये अच्छी बात है, वेरीफाई हो जाएगा प्रॉब्लम। आप जो प्रॉब्लम आपको आ रही है, आप जो प्रॉब्लम है वो जल्दी दूर हो जाएगी, ठीक है। हो सकता है कि थोड़ी टेक्निकल प्रॉब्लम हो। दूसरी बात, आप बैंक जाके पता कर लीजिएगा कि बैंक से वेरीफाई क्यों नहीं हुआ है, क्या रीज़न है। उसके बाद आप हमें कमेंट्स कीजिएगा, ठीक है लक्ष्मी जी। अगला कमेंट्स देख लेते हैं क्या आया था।
अगला कमेंट्स, हाँ माया जी का कमेंट्स आया है। माया सर मेरे 326 नंबर हैं, जनरल कैटेगरी हमारी है, दो वर्षीय फीमेल, 28 कॉलेज में भरी हूँ, क्या हमको हमारे कॉलेज तीन ज़िले मैंने भरे हैं, क्या हमको कॉलेज मिल जाएगा? जी हाँ, आपको कॉलेज मिल सकता है क्योंकि आपका सब्जेक्ट आर्ट्स है और 326 नंबर हैं, तो ये मान के चलिए कि 80% चांस है कि आपको आपके ज़िले में कॉलेज मिल सकता है। अगला कमेंट्स देख लेते हैं क्या आया था। हाँ, श्रवण कुमार जी का कमेंट्स आया है, सर मेरा पाँच हज़ार रुपये का चालान कट गया है, लेकिन कॉलेज चॉइस भरते टाइम पासवर्ड इनकरेक्ट बता रहा है, क्या करूं प्लीज़ रिप्लाई मी सर, सर्वर की वजह से हो रहा है या कुछ और प्रॉब्लम है? तो सबसे पहले श्रवण कुमार जी ये बताइएगा कि आपने जो पासवर्ड जो आपने डाला था, कहीं ऐसा तो नहीं कि आप जो पासवर्ड डाल रहे हैं वो इनकरेक्ट डाल रहे हो, ऐसा भी हो सकता है। और ऐसा भी हो सकता है कि कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम होने की वजह से, यानी कि सर्वर प्रॉब्लम होने की वजह से ये प्रॉब्लम आ रही हो। तो आप एक या दो दिन देख लीजिए, आपकी जो समस्या है वो उस समस्या का निदान हो जाएगा। अगर फिर भी आपकी समस्या का निदान ना हो तो आप पीटीईटी की ऑफिशियल साइट पर जाकर आप पीटीईटी को आपको ईमेल करना होगा और आपकी समस्या जो है वो सॉल्व हो जाएगी। ठीक है, अगला कमेंट्स देखिए क्या आया था। सुनील का कमेंट्स आया, सर मेरा नाम मिस्टेक हो गया है, सुनील की जगह S U N U I L हो गया है, प्लीज़ बताइएगा कोई सोल्यूशन है प्लीज़। तो ये प्रॉब्लम आपकी जो हुई है, ये कब आपकी ये प्रॉब्लम हुई है, क्योंकि करेक्शन, करेक्शन जो फॉर्म करेक्शन का जो लिंक था वो पहले एक्टिवेट था और एक से पाँच सितंबर के बीच में आप अपना फॉर्म करेक्शन कर सकते थे। आपने अपना फॉर्म करेक्शन क्यों नहीं किया है, क्या रीज़न है, आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। दूसरी बात, ये आपकी जो समस्या है नाम की, तो देखेंगे आगे क्या होती है। आपने, आपको टाइम भी दिया गया था फॉर्म करेक्शन करने का, करेक्शन पैनल का लिंक भी एक्टिवेट किया गया था, लेकिन आपने अपना फॉर्म जो है वो करेक्शन क्यों नहीं किया है ये आप जान सकते हैं, मैं नहीं बता सकता। तो आगे देखते हैं क्या आयोग इस पर कुछ एक्शन लेता है या नहीं लेता है, क्या दोबारा लिंक जारी करेगा करेक्शन पैनल का, देखते हैं बाद में, अभी तो मैं कुछ नहीं कह सकता हूँ। अगला कमेंट्स आया था श्रीदेव म्यूजिक जी का। श्रीदेव सर प्लीज़ रिप्लाई दीजिएगा, हमारे तीन दो सौ तिरानवे नंबर हैं, कैटेगरी हमारी एमएससी है, दो वर्षीय बीएड, क्या हमको नज़दीक कॉलेज मिल सकता है? तो नज़दीक कॉलेज मिल तो सकता है, एट्टी परसेंट चांस है कि आपको नज़दीक कॉलेज मिल सकता है। अगला कमेंट देख लेते हैं क्या आया था। अगला कमेंट्स आया था, हाँ अगला कमेंट्स आया था संजू चौधरी जी का, सर अपवर्ड मूवमेंट कितनी बार होता है पीटीटी में? तो अपवर्ड मूवमेंट तो आप, आप सिर्फ एक बार कर सकते हैं, बार बार थोड़ी कर पाएंगे। अपवर्ड मूवमेंट सिर्फ और सिर्फ आप एक बार कर कर सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए आपको कॉलेज मिल गया, ठीक है, कॉलेज मिलने के बाद अगर आप उस कॉलेज से संतुष्ट नहीं हैं, आप चाहते हैं कि हमको दूसरा कॉलेज मिल जाए, तो आप अपवर्ड मूवमेंट कर सकते हैं, लेकिन सिर्फ एक बार। अगर उस कॉलेज में सीटें खाली होंगी तो वो कॉलेज आपको अलॉट हो जाएगा, लेकिन दोबारा आप, आप अपवर्ड मूवमेंट नहीं कर सकते हैं। अगला कमेंट्स देख लेते हैं क्या आया था बच्चे का। काफ़ी कमेंट्स आए हैं, लगभग 110 कमेंट्स आए हैं बच्चों के।
हाँ, सूरज जी का कमेंट्स आया है कि सर बताइएगा मेरे साइंस दो वर्षीय दो सौ अट्ठासी नंबर हैं, ऑल राजस्थान कॉलेज मिल जाएगा क्या सर? जी आपको ऑल राजस्थान पे कॉलेज मिल जाएगा, लेकिन शर्त यह है कि दूसरी लिस्ट में आपका नाम हो सकता है, लेकिन फर्स्ट लिस्ट में आपका नाम नहीं होगा। अगला कमेंट देख लेते हैं क्या आया था बच्चे का। ज़्यादातर मैं देख रहा हूँ मिस्टेक बहुत ज़्यादा हो रहा है, किसी के नाम में मिस्टेक है, किसी के मदर में मिस्टेक है। अगला कमेंट्स आया है यस भारती का, ये बोल रहे हैं कि सर मदर नेम में स्पेलिंग मिस्टेक हो गया है, अब क्या होगा, प्लीज़ रिप्लाई, कॉलेज मिल जाएगा क्या सर? तो देखिए करेक्शन पैनल का लिंक एक्टिवेट किया गया, मैं फिर से वही बात दोहरा रहा हूँ, जब फॉर्म करेक्शन हो रहा तब क्या आप सो रहे थे आप? यस भारती जी, जब करेक्शन वाला जो करेक्शन का लिंक जब एक्टिवेट किया गया तब क्या आप सो रहे थे? तब आप अपना फॉर्म नहीं सही कर सकते थे, तब क्या कर रहे थे आप? तो चलिए स्पेलिंग मिस्टेक हो गई है, तो देखिए आगे आयोग क्या करता है, अभी तो मैं कुछ नहीं कह सकता हूँ इस पर। अगला कमेंट देख लेते हैं क्या आया था। हाँ, बबलू जी का कमेंट्स आया, बबलू इंडियन, सर मेरे 401 नंबर हैं, सरकारी कॉलेज मिल जाएगा क्या सर? क्या सरकारी कॉलेज मिलता है क्या? तो क्या सरकारी कॉलेज में हॉस्टल सबको मिलता है क्या? सरकारी कॉलेज में बाईस हज़ार फीस होती है। देखिए सरकारी कॉलेज में जो फीस होती है वो बाईस हज़ार नहीं होती है, आप गलत बोल रहे हैं। सरकारी कॉलेज में बाईस हज़ार रुपये फीस नहीं होती है, मुश्किल से फीस होती है तीन हज़ार रुपये से चार हज़ार रुपये, ज़्यादा नहीं होती है, ये गलत बोल रहे हैं आप, बाईस हज़ार रुपये फीस नहीं होती है। दूसरी बात, हॉस्टल सबको मिलता है, लेकिन हॉस्टल की जो फीस होती है वो आपको पे करनी होगी, ठीक है, ज़्यादा फीस नहीं होती है, थोड़ी फीस होती है, वो आपको पे करनी होगी हॉस्टल की फ़ीस, ये आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। सत्ताईस गवर्नमेंट कॉलेज में सत्ताईस हज़ार रुपये नहीं होती है फ़ीस, और जो फीस आप जमा करते हैं वो फीस आपकी वापस आ जाएगी, ठीक है। गवर्नमेंट का प्रोसेस अलग है और प्राइवेट कॉलेज का जो प्रोसेस है वो अलग है, ये आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। अगला कमेंट्स आया था खुशबू जी का। खुशबू जी का कमेंट्स ये आया है, मैंने अभी काउंसलिंग कराई है, जो इमरता वाले ने पेपर दिया है उसमें चेक फर्स्ट लिस्ट चॉइस से not lock लिखा हुआ है, जिसने भी काउंसलिंग कराई है क्या उनके भी यही लिखा हुआ है क्या सर? इनका कमेंट्स हमारे समझ में नहीं आ रहा है, इन, इनका सवाल क्या है, कुछ समझ में नहीं आ रहा है। अगला कमेंट देख लेते हैं। हाँ, जितेंद्र कुमार जी का कमेंट्स आया, हेलो सर मैंने काउंसलिंग करवा ली है, अकाउंट में पैसा कट गया है, ट्रांजैक्शन फेल बता रहा है, काउंसलिंग नहीं हो पा रही है, हेल्पलाइन पर कॉल नहीं लग रहा है, व्यस्त ही बता रहा है। तो आप टेंशन मत लीजिए, कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम चल रही है, क्योंकि आप जो आपकी जो प्रॉब्लम है थोड़े दिन पहले यही प्रॉब्लम, सेम यही प्रॉब्लम एक बच्चे के साथ हो रही थी, लेकिन एक से दो दिनों के बाद उसकी प्रॉब्लम दूर हो गई। तो आप एक से दो दिन तक आप वेट कर लीजिए, आपका जो प्रॉब्लम है वो दूर हो जाएगा, परेशान बिल्कुल मत होइए, क्योंकि पैसा कट चुका है, परेशान बिल्कुल मत होइए, आप काउंसलिंग कर पा, करा पाएंगे, ठीक है। अगला कमेंट्स आया था विजय जी का, सर मैंने काउंसलिंग करवाई है, उसमें एमएससी के कितने नंबर आए हैं वो फिल नहीं किया है, कोई प्रॉब्लम तो नहीं होगी? एमएससी के कितने नंबर आए हैं वो फिल नहीं किया है, कोई प्रॉब्लम तो नहीं होगी? कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। ग्रेजुएशन की बात होती है, अगर ग्रेजुएशन है तो ग्रेजुएशन के नंबर आप ऐड कर दीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी।
मनीषा मीना जी का कमेंट्स आया है, सर सप्लीमेंट्री वालों को सप्लीमेंट्री वालों को फीस वापस तो मिल जाएगी क्या? अगर वो सप्लीमेंट्री में पास नहीं हुए तो? अगर आप सप्लीमेंट्री में पास नहीं हुए तो आपकी फ़ीस जो है वो वापस आ जाएगी। आपको कॉलेज में रिपोर्टिंग आपको करानी होगी। अगर आपको कॉलेज मिल जाता है तो कॉलेज जाके आपको एक एप्लीकेशन लिखनी पड़ेगी। एप्लीकेशन में आपको सारी चीज़ें मेंशन करनी होगी, सर सप्लीमेंट्री लगा हुआ है और जब तक रिजल्ट नहीं आ जाता है तब तक इतना टाइम देने की हमें कृपा करें। ये सब कुछ आपको मेंशन करना होगा एप्लीकेशन में, ठीक है। ये सब लिखने के बाद आपको वो एप्लीकेशन कॉलेज में सबमिट आपको करना होगा। जब आपका रिजल्ट आ जाएगा और रिजल्ट आपको अपने कॉलेज में सबमिट करना, जो आपको कॉलेज अलॉट होगा उसी कॉलेज में अपनी मार्कशीट सबमिट करनी होगी रिजल्ट आने के बाद। अगला कमेंट्स रवीना जी का आया है। रवीना जी बोल रही सर प्लीज़ जल्दी रिप्लाई दे दीजिए। इनके दो सौ इक्यासी नंबर हैं, ऑल राजस्थान इन्होंने कर दिया है, फीमेल हैं, एससी हैं। जी हाँ, आपको कॉलेज मिल जाएगा, परेशान बिल्कुल मत होइए। अगला कमेंट्स आया प्रियंका जी का, सर जिसके ज़्यादा नंबर हैं अगर वो ऑल राजस्थान करे तो क्या प्रॉब्लम होगी? वो आपकी मर्जी, आप ऑल राजस्थान करती हैं या नहीं करती वो आपकी मर्जी है, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, वो आपकी मर्जी है। सुजाता चौधरी जी का कमेंट्स आया है, इनका सवाल ये है, सर प्लीज़ मुझे बताइएगा कि मेरे फादर नेम में स्पेलिंग मिस्टेक हो गई है, मुझे कोई प्रॉब्लम तो नहीं होगी? मैंने काउंसलिंग करवाई है, पहले स्पेलिंग मिस्टेक पर ध्यान नहीं दिया, अब करेक्शन हो रहा है, प्लीज़ मुझे बताइए। देखिए फॉर्म करेक्शन जो है थे आपके एक सितंबर से पाँच सितंबर के बीच में फॉर्म करेक्शन आप लोग कर सकते थे, लेकिन अब वो जो लिंक एक्टिवेट किया गया था वो लिंक अब हटा दिया गया है। अब आगे देखिए आयोग क्या करता है, आपको प्रॉब्लम होगी या नहीं होगी ये तो आने वाला वक्त बताएगा, क्योंकि कॉलेज मिलने के बाद हो सकता है कि कॉलेज में आपका नाम सही हो जाए, लेकिन अभी तो कोई चांस नहीं है कि आपका जो नाम मिस्टेक हुआ है आपके फादर में वो सही हो जाए, क्योंकि ये समस्या काफ़ी लोगों के साथ आ रही है, कोई कोई आपके साथ नहीं आ रही, काफ़ी लोगों के साथ ये समस्या आ रही है। अर्चना यादव का कमेंट्स आया है, मुझे तो कॉलेज चाहिए, उसमें एक टीचिंग सब्जेक्ट है, दूसरा है तो क्या मुझे वहाँ कॉलेज चूज़ करना चाहिए या नहीं? आपने जो सवाल पूछा है इसके बारे में हमको जानकारी नहीं है, आपके सवाल का जवाब मैं अगले वीडियो में देने की पूरी कोशिश करूंगा। अर्चना यादव जी। आमरीन खान जी का कमेंट्स आया है, सर डोनेशन पर बीएड करने का क्या प्रोसेस होता है? तो डोनेशन करने के लिए आपको बैंक से पता करना होगा कि बैंक से क्या जो डोनेशन है वो वो अप्रूव होगा या नहीं होगा, उसके लिए आपको बैंक जाना होगा, बैंक में जो भी प्रोसेस होगा वो आपको पूरा करना होगा। अगला कमेंट देख लेते हैं। कानू प्रजापति, सर मेरे दो सौ छियालीस नंबर हैं आर्ट्स से ओबीसी में, चांस बहुत ही कम है कि आपको कॉलेज मिले, फिर भी आप काउंसलिंग करवा लीजिएगा। अगला कमेंट्स आया बच्चे का, Lavish Jain, sir please reply me, मैंने आपको बहुत सारे कमेंट्स किए लेकिन आपने रिप्लाई नहीं किया, प्लीज़ सर रिप्लाई मी। मेरे साइंस ई डब्ल्यू एस में तीन सौ अड़तीस नंबर हैं तो उनतालीस कॉलेज फिल किया हूँ, तो मैं कॉलेज एड करूँ या नहीं? तो आपने तीन तीन सौ अड़तीस नंबर है आपके, आपने उनतालीस कॉलेज फिल किए हैं, बहुत अच्छी बात है, आपको कॉलेज मिल जाएगा, परेशान बिल्कुल मत होइए, आपको कॉलेज मिल जाएगा। लवीश जैन जी, मैंने आपके कमेंट्स का रिप्लाई दे दिया है।
अगला कमेंट्स आया है शायरी गुरु, शायरी गुरु सर मैंने एक, मे, मेरे सर मैंने एक सौ एक सौ पचास कॉलेज भरी हूँ और राजस्थान कर दिया है, मेरे 311 नंबर हैं, ओबीसी साइंस। जी हाँ, आपको कॉलेज मिल जाएगा, लेकिन आपका नाम दूसरी लिस्ट में होगा, पहली लिस्ट में कोई चांस नहीं कि आपका पहली लिस्ट में नाम होगा, ठीक है। साना सिंगल जी का कमेंट्स आया, सर प्लीज़ रिप्लाई जरूर देना दीजिएगा, बीएड दोनों ईयर्स का सत्ताईस हज़ार रुपये होता है। देखिए साना जी, एक साल का सत्ताईस हज़ार रुपये फीस होता है, दोनों साल का सत्ताईस हज़ार रुपये नहीं होता है, एक साल का सत्ताईस हज़ार रुपये होता है। अगला कमेंट देख लेते हैं क्या आया था। ज़्यादा कमेंट्स मैं देख रहा हूँ सेम कमेंट्स हैं बच्चों के, सेम, बिल्कुल सेम। जो कमेंट्स हमारे समझ में उन्हीं का मैं रिप्लाई दूंगा, सबके तो मैं रिप्लाई नहीं दे सकता हूँ क्योंकि वीडियो ज़्यादा बड़ा हो जाएगा। देख लेते हैं और क्या कमेंट्स आए बच्चों के। तो खैर इतने ही कमेंट्स बच्चों के आए हैं। हाँ, मनीषा मीना जी बोल रही हैं, सर आप मेरे सवाल का जवाब क्यों नहीं देते हो? मनीषा मीना जी का आपका आपका सवाल क्या? हाँ मनीषा मीना जी, आपका सवाल ये है कि हमारे 280 नंबर हैं और मैंने एक सौ सत्तावन लॉ किया हूँ और राजस्थान किया हूँ, क्या हमको कॉलेज मिल सकता है? जी हाँ, आपको कॉलेज मिल जाएगा मनी, मन, मनीष मीना जी, टेंशन बिल्कुल मत लीजिए, आपको कॉलेज मिल जाएगा। तो इतने ही कमेंट्स आए बच्चों के। अगर आपके मन में कोई भी सवाल हो, आप हमसे क्वेश्चन करना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में कमेंट्स कीजिए, आपको अगले वीडियो में रिप्लाई मिल जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।